Hello everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. और आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं carbon and its compounds के NCERT के बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारे पास क्वेश्चन क्या है, ethane with the molecular formula C two H six has how many covalent bonds, हमको ये बताना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो हमें पता है इथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी टू एच सिक्स। इवन अगर ये नहीं गिवन होता तभी भी हम इजीली बना सकते थे, क्योंकि जो भी एल्केन्स होते हैं उनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus two होता है, ठीक है। और जहां पे भी एथ वर्ड आया है तो हमें पता है Carbon का नंबर क्या होगा, टू होगा। तो यहाँ पे पुट कर दो तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये two into two is four, four plus two कितना हो जाता है, सिक्स। तो यही हमारे पास क्या होगा, फॉर्मूला होगा, ठीक है। तो हमें ये तो पता है, चलो इसका फॉर्मूला ये होगा, तो इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो यहाँ पे दो Carbon है और छह हाइड्रोजन है, हर Carbon से तीन हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच्ड होते हैं, ये हमको पता है, ठीक है। हमसे पूछा गया है कितने कोवलेंट बॉन्ड्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं, तो यहाँ पे हम काउंट करते हैं one two three four five six and seven. तो क्लियरली हमको दिख रहा है सात यहाँ पे कोवलेंट बॉन्ड होते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी, सेवन कोवलेंट बॉन्ड्स होते हैं इथेन के पास, ठीक है। तो चलो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है butanone is a four carbon compound with the functional group carboxylic acid या एल्डिहाइड या कीटोन या फिर अल्कोहल। तो ये क्या है, ब्यूटेनोन है। वैसे तो आपको समझ में आ जाना चाहिए, अगर कोई भी बच्चा तुक्का भी मारेगा ना तो बिल्कुल ही सही पड़ेगा उसका तुक्का। क्यों? यहाँ पे ओ एन ई लिखा है, चार ऑप्शंस गिवन है, किसमें ओ एन ई लिखा है, कीटोन में, तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे हमें गिवन होता ब्यूटेनल, तो यहाँ पे ए एल आ रहा है, ए एल वैसे तो अल्कोहल में भी आता है और एल्डिहाइड में भी आता है, बट ये क्या होता है, एल्डिहाइड होता है। और अगर हमें गिवन होता ब्यूटेनोल ओ एल, तो यहाँ पे ओ एल और ओ एल यहाँ पे आता है, तो ये होता हमारे पास अल्कोहल, ठीक है। तो I think कैसे ये क्वेश्चंस को करना है आपको समझ में आ गया होगा। कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या आता है, ओइक एसिड आता है, तो उस केस में इसका नेम होता ब्यूटेनोइक एसिड। तो बहुत ही सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। While cooking if the bottom of the vessel is getting blackened on the outside, it means that the food is not cooked completely, the fuel is not burning completely, the fuel is wet या the fuel is burning completely. देखो हमें पता है एक तो होता है कंप्लीट कंबशन, कंप्लीट कंबशन में कभी भी सूट डिपॉजिट नहीं होता है। सूट का मतलब वही होता है जो Carbon आके डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है। तो कंप्लीट कंबशन में सूट अगर डिपॉजिट नहीं हो रहा है तो Carbon वहां पे डिपॉजिट नहीं होगा, विच मीन्स वो ब्लैकेंड नहीं होगा। ये जो ब्लैकेंड होता है ना, ये सूट डिपॉजिट की वजह से ही होता है। तो अगर हमारे पास कंप्लीट कंबशन हो रहा है, यानी कि जो फ्यूल है वो कंप्लीटली बर्न कर रहा है, तो वहां पे जो वेसल्स हैं वो आपको कभी भी ब्लैकेंड होते हुए नहीं दिखेंगे। जबकि यहाँ पे क्या लिखा है, अगर वो वेसल ब्लैकेंड हो जा रहा है विच मीन्स वहां पे इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा B, the fuel is not burning completely. ठीक है, तो यहाँ पे इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है। अगर फ्यूल कंप्लीटली बर्न कर रहा होता तो वहां पे कंप्लीट कंबशन हो रहा होता, ठीक है, और वहां पे कोई भी सूट डिपॉजिट नहीं होता और वहां पे वेसल ब्लैकेंड भी नहीं होता। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Explain the nature of the covalent bond using the bond formation in CH3Cl। बहुत ही सिंपल है, CH3Cl हमको पता है कुछ इस तरीके से फॉर्म होता है। ठीक है, अब जो Carbon है ना हमारे पास, उसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है टू कॉमा फोर और इसका जो एटॉमिक नंबर है दैट इज सिक्स। तो अगर इसके आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसको चार और इलेक्ट्रॉन्स चाहिए हैं फॉर कंप्लीटिंग इट्स ऑक्टेट। अगर इसको अपना ऑक्टेट पूरा करना है तो इसको चार और इलेक्ट्रॉन्स चाहिए हैं। अब ये वो चार और इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से लाता है, तो ये शेयरिंग करके लाता है। ठीक है, तो यहाँ पे शेयरिंग होती है, यहाँ पे गिव एंड टेक का रिलेशन नहीं होता है। गिव एंड टेक किसमें होता है, ये आयनिक में होता है, और यहाँ पे कोई भी आयनिक बॉन्ड नहीं बन रहा है, तो यहाँ पे Carbon करता है शेयरिंग, तो Carbon चार एटम्स के साथ शेयरिंग कर सकता है। यहाँ पे बिकॉज हमें सी एच थ्री सी एल का एग्जाम्पल लेना है, तो हम क्या कहेंगे कि Carbon के आउटर मोस्ट शेल में ऑलरेडी चार इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट थे, तो एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग ये पहले तो एक एक हाइड्रोजन के साथ करते हैं और एक क्लोरीन एटम के साथ भी करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे मैं पहले हाइड्रोजन बनाती हूँ, ठीक है, तो हाइड्रोजन के पास भी क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो वो एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग वो Carbon के साथ कर रहा है। ठीक है, अगेन यहाँ पे हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन भी अपने एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर रहा है Carbon के साथ, यहाँ पे भी वही चीज अगर करेगी। ठीक है, क्लोरीन की अगर हम बात करें तो क्लोरीन का जो एटॉमिक नंबर होता है 17 होता है, तो यहाँ पे 287 हो जाता है हमारे पास कॉन्फ़िगरेशन, विच मीन्स इसके आउटर मोस्ट में है सात इलेक्ट्रॉन्स, इसको एक और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो उस एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग ये किसके साथ कर लेगा, Carbon के साथ कर देगा। तो one two three four five six and ये सेवेंथ हो गया, और ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये किसका है, यहाँ पे Carbon का है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि हाइड्रोजन के आपने क्रॉस करके बना दिए और क्लोरीन के भी आपने क्रॉस करके बना दिए। ठीक है, और जो हमारे पास डॉट वाले हैं वो किसके हैं, Carbon के हैं। तो हर एक एलिमेंट को अगर हम देखें तो यहाँ पे कोवलेंट बॉन्डिंग से सबका जो ऑक्टेट है वो क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। हाइड्रोजन का क्या होगा, यहाँ पे डबलेट कंप्लीट होगा, क्योंकि हाइड्रोजन को दो ही इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं, आठ नहीं चाहिए होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम Carbon की बात करें one two three four five six seven and eight.
तो यहाँ पे भी आठ इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो चुके हैं। क्लोरीन की अगर हम बात करें one two three four five six seven and eight, तो यहाँ पे भी एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो चुके हैं। तो हमको कोवलेंट बॉन्ड को एक्सप्लेन करना था, तो कोवलेंट बॉन्डिंग कैसे हो रही है, शेयरिंग की वजह से हो रही है। Carbon तीन हाइड्रोजन और एक क्लोरीन एटम के साथ क्या कर रहा है, शेयरिंग कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स की, और सबको यहाँ पे बेनिफिट हो रहा है because sharing is caring. तो यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ कि गिव एंड टेक हो गया कि भैया मेरे को नहीं चाहिए तू ले ले, ऐसा नहीं है। आपस में क्या कर रहे हैं, शेयरिंग कर रहे हैं, मिलजुल के रह रहे हैं, ठीक है। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, draw the electron dot structures of ethanoic acid. तो सबसे पहले एथेनोइक एसिड बनाते हैं, ई टी एच, एथ के लिए दो Carbon आते हैं, ठीक है। फिर आया है ओइक एसिड यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड के केस में double bond O and O H आता है। तो इस वाले Carbon का पूरा बॉन्ड कंप्लीट है क्योंकि चार यहाँ पे बॉन्ड्स हो गए हैं, यहाँ पे एक ही बॉन्ड है यानी कि यहाँ पे तीन हाइड्रोजन और आएंगे। ये तो हो गया इसका स्ट्रक्चर। यहाँ पे हमें इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, तो कैसे बनाएंगे देख लेते हैं। यहाँ पे देखो सबसे पहले दो Carbon है, ठीक है, ये आपस में एक सिंगल बॉन्ड से अटैच्ड हैं, विच मींस एक एक इलेक्ट्रॉन की क्या कर रहे होंगे, शेयरिंग कर रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पे इस वाले Carbon की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इससे तीन हाइड्रोजन अटैच्ड हैं, तो अगेन सिंगल बॉन्ड का तो मतलब होता ही यही है कि एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का होगा और एक इलेक्ट्रॉन किसका होगा, Carbon का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये बना दिया। अब यहाँ पे देखते हैं इस वाले Carbon से एक तो ऑक्सीजन अटैच्ड है, ठीक है, और यहाँ पे O और H अटैच्ड है, यानी कि ये एक और यहाँ पे O आएगा और इसके साथ क्या होगा, एक हाइड्रोजन भी होगा। तो यहाँ पे देखो क्या है, डबल बॉन्ड है। डबल बॉन्ड का मतलब चार इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन के, दो इलेक्ट्रॉन्स किसके होंगे, Carbon के। Carbon के हम डॉट से डिनोट कर देते हैं और बाकी जो भी एलिमेंट्स हैं उनके हम क्रॉस से डिनोट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो Carbon Carbon का ही इलेक्ट्रॉन है, इसीलिए हमने डॉट ही बनाया है। ऑक्सीजन का भी जो इलेक्ट्रॉन है मैं क्रॉस से इस तरीके से डिनोट कर देती हूँ, ठीक है। जो ऑक्सीजन होता है हमारे पास टू कॉमा सिक्स उसका क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आउटर मोस्ट जो शेल है उसमें छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। यहाँ पे दो हमने बना दिए हैं तो चार और बचे, तो वो मैंने यहाँ पे बना दिए हैं, ठीक है। तो I think इतना आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं, अब यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है विच मीन्स एक इलेक्ट्रॉन Carbon का होगा और एक होगा हमारे पास ऑक्सीजन का। अगेन यहाँ पे भी O और H के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है, विच मीन्स एक एक इलेक्ट्रॉन की ही ये शेयरिंग कर रहे होंगे। तो यहाँ पे ऑक्सीजन का हमने क्रॉस से बनाया है तो क्रॉस ही बना देते हैं क्योंकि हाइड्रोजन के लिए भी हमने क्रॉस ही यूज करा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो गई। हाइड्रोजन का जो डबलेट है वो तो हो चुका है पूरा, बट हमें ऑक्सीजन को अगेन देखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, यहाँ पे भी दो ये ऑलरेडी शेयर कर रहा है, तो विच मीन्स और इसके पास कितने बचे हैं, चार बचे हैं, तो वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। Carbon की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो वन Two three and four, which means चारों के चारों ये क्या कर रहा है, शेयर कर रहा है। तो यहाँ पे अलग से इलेक्ट्रॉन बनाने की जरूरत नहीं है, सबका एक बार हम ऑक्टेट देख लेते हैं कि पूरा है भी या फिर नहीं है। तो यहाँ पे इसका डबलेट कंप्लीट है, इसका भी, इसका भी। Carbon की बात करें सो one two three four five six seven and eight. इस Carbon की बात करते हैं अगेन चार ये हैं और चार ये हैं, तो यहाँ पे भी आठ हो गए। ऑक्सीजन की बात करें one two three four and four, which means यहाँ पे भी आठ कंप्लीटेड है। यहाँ पे देखें तो one two three four five six seven and eight, तो सबका यहाँ पे डबलेट भी कंप्लीट है एंड ऑक्टेट भी कंप्लीट है, विच मीन्स ये जो हमने स्ट्रक्चर बनाया है बिल्कुल ही सही है। So this is the electron dot structure for ethanoic acid. Then H two S हमारे पास आता है, तो अब हम देखते हैं H2S का हम कैसे प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मेन हमें दिख रहा है, बीच में क्या आएगा, सल्फर आएगा और दो हाइड्रोजन है, तो दो हाइड्रोजन कुछ इस तरीके से यहाँ पे अटैच रहेंगे। सल्फर का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है two comma eight comma six, which means outer most shell में यहाँ पे छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये बनेगा, हर हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है, विच मींस एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी। वैसे भी इसको तो क्या चाहिए, दो ही और इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर कर देगा। हाइड्रोजन का हम क्रॉस से डिनोट कर देते हैं। अगर एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर कर दिया है ऑलरेडी, तो इसके पास चार और इलेक्ट्रॉन्स बचे, तो one two three and four, बस हो गया, इतना सिंपल था। यहाँ पे देखो one two three four five six seven and eight, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है और हाइड्रोजन्स का डबलेट यहाँ पे कंप्लीट है, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चंस कर लिए हैं। Draw the electron dot structure for propanone. तो मेथ एथ प्रॉप, यानी कि यहाँ पे आएंगे हमारे पास तीन Carbon एटम्स प्रोपेनोन। ओन का मतलब क्या होता है, कीटोन होता है। कीटोन में डबल बॉन्ड ओ आता है और हमेशा मिडिल वाले Carbon पे ही आता है, कहीं ना कहीं एंड Carbon पे कभी भी नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन और हाइड्रोजन होंगे तो इस तरीके से बना देते हैं। यहाँ पे भी अगेन तीन और हाइड्रोजन होंगे तो इस तरीके से बना देते हैं। हमें क्या बनाना है, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देखो ये तीन Carbon हम बना देते हैं, ठीक है। सिंगल बॉन्ड है, विच मीन्स यहाँ पे एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहा होगा। उसके बाद इससे ऑक्सीजन अटैच्ड है और यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन्स की क्या हो रही है, शेयरिंग हो रही है, जिसमें से दो किसके हैं, ऑक्सीजन के, तो ऑक्सीजन के मैं क्रॉस से डिनोट कर देती हूँ, और दो किसके हैं, Carbon के, ठीक है। यहाँ पे तो बस हमको हाइड्रोजन बनाने हैं, तो बस हाइड्रोजन का तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे जो डॉट है वो किसका है, Carbon का, और क्रॉस हो जाएगा हाइड्रोजन वाले का इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अगेन यहाँ पे भी हम वही चीज करेंगे, तो तीन हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच हो जाएंगे, तो कुछ इस तरीके से बना दिया। Again dot and cross, dot and cross, dot and क्रॉस। तो यहाँ पे सबका हम चेक कर लेते हैं ऑक्टेट पूरा है या फिर नहीं। हाइड्रोजन्स का तो मुझे क्लियरली दिख रहा है डबलेट कंप्लीट है। इस Carbon की बात करते हैं one two three four five six seven and eight, यहाँ का ऑक्टेट हो चुका है कंप्लीट। यहाँ पे देखें तो one two three four five six seven and eight यहाँ पे भी कंप्लीट है और यहाँ पे भी क्लियरली कंप्लीट है, विच मीन्स प्रोपेनोन ये है हमारे पास, प्रोपेनोन हमने बना लिया है। उसके बाद हमें एफ टू देखना है। एफ टू भी ना बहुत ही सिंपल है, सी एल टू हमने देखा है, ठीक है, तो जैसे सी एल टू बनाया था वैसे ही हमको एफ टू भी बनाना है। अगर हम फ्लोरीन की बात करें तो यहाँ पे टू कॉमा सेवन क्या होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, सात, एक और इलेक्ट्रॉन चाहिए है तो इस एक इलेक्ट्रॉन की ये क्या कर देंगे, शेयरिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये एक फ्लोरीन आ गया, ये दूसरा फ्लोरीन। यहाँ पे सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट रहता है तो यहाँ पे क्या होगा, एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही होगी और बाकी कितने बचे, छह और बचे, तो वो छह हमने यहाँ पे बना दिए। तो दोनों के पास ही आठ आठ इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं एंड दोनों का ही ऑक्टेट क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। तो सारे हमने यहाँ पे बना दिए हैं। नेक्स्ट है व्हाट इज अ होगा ये अ होमोलॉगस सीरीज। एक होमोलॉगस सीरीज क्या होती है and we have to explain with an example. Homologous series वो सीरीज होती है जिसमें सेम फंक्शनल ग्रुप होता है सारे ही कंपाउंड्स में। तो सबसे पहले तो सेम फंक्शनल ग्रुप होगा, इसको सही से लिख देते हैं, तो सेम फंक्शनल ग्रुप होगा सबसे पहले। दो जो हमारे पास कंपाउंड्स होते हैं कंसेक्यूटिव, तो दो हमारे पास जो कंसेक्यूटिव कंपाउंड्स आएंगे उनमें कितने का डिफरेंस होगा, उन दोनों में होगा सी एच टू यूनिट का डिफरेंस। तो यहाँ पे लिख देते हैं हम सी एच टू यूनिट का यहाँ पे होगा डिफरेंस। अभी हम एग्जाम्पल्स भी देखेंगे, वहां से आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएंगी ये सारी ही चीजें। जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो पूरे ही होमोलॉगस सीरीज में जितने कंपाउंड्स आएंगे सब में सेम होंगी। तो केमिकल प्रॉपर्टीज क्या रहती हैं यहाँ पे, सेम रहती हैं। So chemical properties remain same. और जो हमारे पास फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है उनमें ग्रेडेशन आता है। तो यहाँ पे ग्रेडेशन आता है विच मीन्स जैसे ही Carbon का नंबर बढ़ता जाएगा तो फिजिकल प्रॉपर्टीज भी क्या होंगी, इंक्रीज होंगी। जैसे कि मेल्टिंग पॉइंट हो गया, बॉइलिंग पॉइंट हो गया, ये सब ही इंक्रीज करते हैं जैसे हमारा Carbon का नंबर इंक्रीज होता जाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज है। एग्जाम्पल के लिए हम एल्केन की सीरीज ले सकते हैं। जो हमारे पास एल्केन की सीरीज है, एल्कीन की सीरीज है, अल्कोहल की सीरीज है, एल्काइंस की सीरीज है, कोई सी भी आप सीरीज ले लो, ये सब के सब हमारे पास होमोलॉगस सीरीज ही होती हैं। इनका जो जनरल फॉर्मूला है वो सेम होता है। यहाँ पे आप ये भी मेंशन कर सकते हो, एक होमोलॉगस सीरीज में सारे ही कंपाउंड्स के लिए एक ही जनरल फॉर्मूला होता है। उसी जनरल फॉर्मूला की हेल्प से हम सारे ही कंपाउंड्स के जो फॉर्मूला है उसको डिराइव कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एल्केन्स में हम एग्जांपल देखें, सबसे पहला होता है सी एच फोर, इसका होता है C N H two N plus two general formula. दूसरा होता है C two H six, C three H eight, then है हमारे पास सी फोर एच टेन।
ये दोनों जो हमारे पास कंसेक्यूटिव कंपाउंड्स हैं, यानी कि एक कंपाउंड के बाद डायरेक्टली वो दूसरा कंपाउंड आ रहा है, तो दोनों में डिफरेंस कितने का होता है, सी एच टू का होता है। यहाँ पे भी आप सब्ट्रैक्ट करो, C three H eight minus C two H six, तो यहाँ पे कितने का डिफरेंस आ गया, देखो Carbon में एक का डिफरेंस है और हाइड्रोजन में दो का डिफरेंस है, यानी कि सी एच टू यूनिट का यहाँ पे डिफरेंस है, इन दोनों में भी सी एच टू यूनिट का ही डिफरेंस है। सो जो भी दो हमारे पास कंसेक्यूटिव कंपाउंड्स होते हैं उनमें सी एच टू यूनिट का क्या आता है, डिफरेंस आता है। अगर सी एच टू यूनिट का डिफरेंस है तो यहाँ पे 12 प्लस टू इंटू वन यानी कि 14 एटॉमिक मास यूनिट का क्या होगा, डिफरेंस होगा। सी एच टू यूनिट है और अगर हम उसको मास में देखेंगे कितना मास है तो 14 एटॉमिक मास यूनिट यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि Carbon का होता है 12, हाइड्रोजन का 1 होता है, दो एटम्स हैं, सो टोटल यहाँ पे 14 एटॉमिक मास यूनिट आ जाएगा। ठीक है, तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा कि होमोलॉगस सीरीज होती क्या है और यहाँ पे क्या क्या उनकी प्रॉपर्टीज होती हैं वो भी हमने डिस्कस कर ली हैं। एंड इसके अलावा हमने ये भी डिस्कस करा है कि क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, तो ये सब आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, How can ethanol and ethanoic acid be differentiated on the basis of their physical and chemical properties? तो फिजिकल प्रॉपर्टीज यानी कि अपीयरेंस के बेसिस पे जो हम जज करते हैं, स्मेल हो गया, टेस्ट हो गया, तो ये सारी हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज में आती हैं। और केमिकल प्रॉपर्टीज में कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन को हम जज करते हैं। तो सबसे पहले तो अगर हम फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो दोनों को हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। जो हमारे पास एथेनॉल होता है, अगर हम टेस्ट की बात करें तो टेस्ट एथेनॉल का कैसा होता है और एथेनोइक एसिड का टेस्ट कैसा होता है। ये हमारे पास ऑब्वियसली एसिड है तो इसका टेस्ट क्या होगा, सार। तो this is obviously sour in taste. अगर हम बात करें एथेनॉल की तो एथेनॉल कैसा होता है टेस्ट में? अल्कोहल हमें पता है बर्निंग सेंसेशन देता है ना ऑब्वियसली, तो इसका होता है बर्निंग टेस्ट। ठीक है, तो ये आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, इसका बर्निंग टेस्ट है बिकॉज ये हमारी बॉडी में क्या देता है, बर्निंग सा सेंसेशन देता है। उसके बाद अगर हम स्मेल की बात करें तो यहाँ पे एक नॉर्मल अल्कोहलिक स्मेल होती है, it has a good smell, alcoholic smell. ठीक है, हमें पता है अल्कोहल की स्मेल कैसी होती है, बहुत सारे बच्चों को नहीं भी पता होगा। तो यहाँ पे क्या है, अल्कोहलिक स्मेल होती है। और अगर हम बात करें एथेनोइक एसिड की तो इसकी क्या होती है, विनेगर लाइक स्मेल होती है, बिकॉज हमें पता है एथेनॉल की अगर हम बात करें तो वो अल्कोहल ही है, और अगर हम विनेगर की बात करें वो एथेनोइक एसिड ही होता है ना। फाइव टू एट परसेंट जो हमारे पास एथेनोइक एसिड होता है that is known as vinegar, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में तो हमने चलो दो डिफरेंसेस लिख लिए हैं। अब केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो अगर हम बात करें एथेनॉल की, ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे एथेनोइक एसिड की। तो ये दोनों अलग अलग टेस्ट देते हैं। अगर हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की रिएक्शन करवा देंगे एथेनोइक एसिड के साथ तो यहाँ पे क्या रिलीज होगी, CO2 gas release होती है। ठीक है, जैसे हमारे पास है C H three C O O H plus N A H C O three, तो यहाँ पे C H three C O O N A बन जाता है और एच टू ओ और सी ओ टू रिलीज हो जाता है। तो यहाँ पे सी ओ टू गैस रिलीज होगी जिसको हम इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं because it comes out with brisk effervescence and it also turns lime water milky. जबकि अगर हम बात करें एथेनॉल की, so this does not react. ठीक है, तो ये रिएक्ट ही नहीं करता है किसके साथ, N A H C O three यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ। ठीक है, तो ये हमारे पास मेन एक केमिकल रिएक्शन होती है। ऑल्सो अगर हम लिटमस पेपर पे एक्शन की बात करें तो जो हमारे पास एथेनॉल होता है ना, इसका कोई भी एक्शन नहीं रहता है, जबकि ये तो हमारे पास क्या है, एसिड है। हमें पता है एसिड ब्लू टू रेड क्या करता है, चेंज करता है कलर किसका, लिटमस का। ठीक है, तो यहाँ पे there is no action on the litmus paper whereas ethanoic acid turns blue litmus to red. ठीक है, तो समझ में आ गया है। मैंने बताया था लर्न भी कैसे करना है। रेड जो होता है डेंजर का सिग्नल होता है और एसिड भी क्या होता है, डेंजरस होता है, तो हमेशा ब्लू टू रेड ही ये चेंज करेगा। ठीक है, तो आई थिंक समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट है, why does micelle formation take place when soap is added to water, will a micelle be formed in other solvent such as ethanol also. Micelle formation होती क्यों है जब हम सोप को वाटर में ऐड करते हैं? देखो इसका रीजन ना बहुत ही सिंपल सा है। अगर हम किसी भी क्लोथ की बात करें तो उसमें क्या होती है, डर्ट होती है। तो अब जो हमारे पास सोप है उसमें दो पार्ट्स हैं, हमने डिस्कस करा है। एक होती है हमारे पास टेल, और ये टेल क्या होती है, दिस इज हाइड्रोफोबिक, ये पानी से डरती है। ठीक है, तो अगर ये पानी से डरती है तो ये कहाँ जाएगी, ये इस डर्ट के पास जाएगी। ठीक है, तो ये डर्ट से प्यार करती है। ठीक है, और जो हमारे पास हाइड्रोफिलिक हेड है, हाइड्रोफिलिक, फिलिक का मतलब होता है लविंग, तो ये पानी से प्यार करता है तो ये पानी के टुवर्ड्स रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे मेन क्या होता है, इस डर्ट के टुवर्ड्स क्या चला गया, ये वाला पार्ट चला गया जो कि हमारा हाइड्रोफोबिक है। ये किसके साथ इंटरैक्ट कर रहा है, ये डर्ट के साथ इंटरैक्ट कर रहा है, ये डर्ट के साथ इंटरैक्ट कर रहा है, इसको बाहर निकालना चाहता है। तो जैसे ही आप कपड़े धोते हो तो उसमें डर्ट है, हमें उस डर्ट को ही बाहर निकालना है, तो वो इंटरैक्ट कर रहा है कौन सा पार्ट, हाइड्रोफोबिक पार्ट। तो जैसे ही हमने कपड़ों को बाहर निकाला तो ये मिसल फॉर्मेशन किस वजह से हुई, मिसल जैसे ही फॉर्म हुआ तो उसके बाद ये वाला पार्ट बाहर आ गया पानी के साथ, तो पानी के साथ जितनी भी डर्ट थी वो क्या हो गई, रिमूव हो गई, वॉश आउट हो गई। ठीक है, तो यही मेन चीज है व्हाई डज मिसल फॉर्मेशन। तो मिसल फॉर्मेशन इसी वजह से होता है बिकॉज जो डर्ट है हमारे पास, ठीक है, तो यहाँ पे मेनली हमारे पास दो चीजें हैं ना, एक डर्ट है और एक हमारे पास बाहर पे क्या है, पानी है। और जो सोप है उसमें भी दो पार्ट्स हैं, एक जो डर्ट से प्यार करता है, एक जो पानी से प्यार करता है, दो पार्ट्स हैं। तो जो हमारे पास हाइड्रोफिलिक वाला पार्ट है वो पानी के साथ इंटरैक्ट करना चाहता है और जो हाइड्रोफोबिक है वो इस डर्ट से इंटरैक्ट करना चाहता है, तो वो इसके पास चला गया और ये पानी के पास ही रहा। अल्टीमेटली क्या हुआ, डर्ट के साथ इंटरैक्ट करा, डर्ट को रिमूव करना है तो वाटर के साथ वो क्या हो गया, वॉश आउट हो गया। तो आई होप आपको रीजन समझ में आ गया होगा, बिकॉज हमारे पास दो पार्ट्स होते हैं। अगर हम क्लोथ की बात करें तो उसमें भी दो चीजें हैं, एक डर्ट है और एक हमारे पास आसपास क्या है, फ्रेश वाटर, प्योर वाटर है। तो यहाँ पे सोप के पास भी दो पार्ट्स हैं, तो एक पार्ट इसके साथ इंटरैक्ट कर रहा है, एक पार्ट हमारे पास बाहर है। इस वजह से ही पूरा मिसेल फॉर्मेशन यहाँ पे होता है एंड हेंस जो सोप्स और डिटर्जेंट्स हैं वो किसी भी क्लोथ को क्लीन कर पाते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट पार्ट क्या था, will a micelle be formed in other solvent such as ethanol also? नहीं, एथेनॉल के साथ ना कभी भी मिसेल फॉर्मेशन नहीं हो सकता है। एथेनॉल क्या होता है, C two H five O H। जो हमारे पास सोप्स होते हैं वो क्या होते हैं, सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट्स, है ना, यही तो होते हैं किसके, लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड के। जैसे कि हमारे पास है C seventeen H thirty five C O O N A, तो ये हमारे पास होता है soap, this is sodium stearate, जो कि हमारे पास सोप ही होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, हमें पता है इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, R C O O N A होता है। ये वाला जो हमारा पार्ट है, ठीक है, ये डिसोशिएट जब होगा तो ये R C O O minus और एन ए प्लस बनाता है। इसमें ये जो आर वाला पार्ट है ये हमारे पास क्या होता है, हाइड्रोफोबिक होता है। ठीक है, ये जो टेल बन रही है हमारे पास, और सी ओ ओ माइनस हमारे पास क्या होता है, हाइड्रोफिलिक वाला पार्ट होता है। तो यहाँ पे सोप को पानी में डिसॉल्व होना पड़ेगा और वो होता है, तभी जाके यहाँ पे मिसल बनता है। अगर हम बात करें इस सोप की, तो ये सोप जो है ना, ये एथेनॉल में डिसॉल्व ही नहीं करता है। अगर ये इस चीज़ में डिसॉल्व ही नहीं कर रहा है, इसकी सॉल्युबिलिटी ही नहीं है उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट में, तो कैसे ही मिसल फॉर्मेशन होगा? तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, no, micelle formation doesn't take place in other solvents जैसे कि एथेनॉल, बिकॉज सोप यानी कि sodium salt of long chain carboxylic acid does not dissolve in ethanol. तो I think this is clear. तो ये हमारे पास क्वेश्चन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why are carbon and its compounds used as fuels for most applications? तो Carbon और Carbon के जितने भी हमारे पास कंपाउंड्स होते हैं ना, वो काफी अमाउंट में एनर्जी, हीट को रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से इनको हम एज फ्यूल्स यूज करते हैं। जैसे कि हम एग्जाम्पल देखते हैं, अगर हम सिर्फ Carbon की ही बात करें, अगर हम इसको बर्न करेंगे in the presence of oxygen, तो यहाँ पे क्या प्रोड्यूस होता है, सिंपली हमको पता है सी ओ टू यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। इसके साथ साथ ना यहाँ पे हर केस में एनर्जी रिलीज होती है। ये जो एनर्जी रिलीज होती है ये जनरली हीट एंड लाइट के फॉर्म में होती है। हमें पता है अगर हम कोल को जैसे बर्न करते हैं तो लाइट हमें वहाँ पे देखने को मिलती है, हीट एनर्जी हमको मिलती है, तो दोनों फॉर्म में हमको क्या मिलती है, एनर्जी मिलती ही मिलती है। कोई और कंपाउंड लेते हैं, जैसे एक हाइड्रोकार्बन लेते हैं सी टू एच फोर अगर हमारे पास है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जैसे ही ये बर्न करता है तो हर केस में सी ओ टू।
H2O produce होता है और यहाँ पे heat and light in the form of energy हमको मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Carbon और इसके जितने भी कंपाउंड्स हैं उनको हम फ्यूल्स के फॉर्म में क्यों यूज कर पा रहे हैं, क्योंकि Carbon और Carbon के जितने भी कंपाउंड्स होते हैं ना उनकी हाई कैलोरिफिक वैल्यू होती है, ठीक है। अगर इनकी हाई कैलोरिफिक वैल्यू है तो विच मीन्स यहाँ से हमको काफ़ी अच्छे अमाउंट में क्या मिल रही है, एनर्जी मिल रही है in the form of heat and light. तो हम इनको ऑब्वियसली फ्यूल्स के फॉर्म में तो यूज़ करेंगे ही। तो ये रहेगा हमारा पूरा आंसर। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, explain the formation of scum when hard water is treated with soap. हमें पता है सोप का फॉर्मूला क्या होता है, जो जनरल फॉर्मूला है वो R C O O N A होता है, ठीक है। अगर हम बात करें हार्ड वाटर की तो हार्ड वाटर में कैल्शियम या मैग्नीशियम के आयन्स प्रेजेंट रहते हैं। तो लेट्स सपोज मैं यहाँ पे कैल्शियम का आयन लेती हूँ, तो कैल्शियम के आयन से रिएक्ट करता है क्या, सोप, और क्या बना देता है। देखो दोनों की अगर रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा, R C O O minus होता है और N A plus, which means ये वाला पार्ट इसके साथ रिएक्ट करके हमारे पास क्या बनाएगा, कंपाउंड। तो आर सी ओ ओ ये हमारे पास टू बेस में आ जाएगा और सी ए यहाँ पे बन जाएगा, एन ए प्लस क्या हो जाएगा, डिस्प्लेस हो जाएगा। ये तो हमको बेसिक सा है जो पता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से बनेगा। ये जो यहाँ पे प्रेसिपिटेट बन रहा है यही हमारे पास क्या है, स्कम है। तो स्कम फॉर्मेशन क्यों हो रहा है, स्कम फॉर्मेशन इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे R C O O minus N A plus जो है, यानी कि हमारे पास जो सोप है वो रिएक्ट कर रहा है विद द कैल्शियम आयन और the magnesium ion which is present in the hard water, और यहाँ पे ये क्या फॉर्म कर दे रहे हैं, स्कम फॉर्म कर दे रहे हैं। तो ये रिएक्शन आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ स्कम अगर आपको जब भी एक्सप्लेन करना है तो इस तरीके से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, what change will you observe if you test soap with litmus paper red and blue. तो हमें पता है जो सोप होता है वो होता है अल्कलाइन इन नेचर। तो जैसे ही आप सोप को पानी में डिसॉल्व करते हो तो मेनली हमारे पास क्या फॉर्म हो जाते हैं, NaOH या KOH, डिपेंडिंग अपॉन कि सोप में कौन सा आयन प्रेजेंट था, ठीक है। जैसे R C O O N A अगर हमारे पास होगा तो NaOH फॉर्म होगा पानी में डिसॉल्व करने पर, और अगर हमारे पास आर सी ओ ओ के होगा तो उस केस में KOH यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता चल गया अगर हम सोप को पानी में डिसॉल्व कर रहे हैं तो NaOH या KOH बन रहे हैं, जो कि हमारे पास क्या होते हैं, अल्कलाइन यानी कि बेसिक इन नेचर होते हैं। तो विच मीन्स हमारे पास सोप भी क्या होता है, अल्कलाइन ही होता है नेचर में। अगर ये अल्कलाइन है, बेसिक है नेचर में, तो रेड टू ब्लू यहाँ पे क्या आएगा, लिटमस चेंज आएगा, ठीक है। अगर हम ब्लू की बात करें तो ब्लू में तो कोई चेंज ही नहीं आएगा ना, क्योंकि अगर आप ब्लू लिटमस का ही यूज कर रहे हो और वो हमारे पास है ही क्या, अल्कलाइन ही है, तो उसमें कोई चेंज आएगा नहीं। जबकि अगर हम रेड की बात करें so red to blue change होगा, ठीक है। तो I think this is also clear. अगला देखते हैं what is hydrogenation. Hydrogenation reaction कह दें या फिर हम इसको एडिशन रिएक्शन कह दें, दोनों क्या होती हैं, सेम होती हैं। इसमें क्या होता है, अगर हमारे पास कोई भी एल्कीन है जिसकी रिएक्शन हम हाइड्रोजन के साथ कराते हैं in the presence of catalyst, और ये कैटलिस्ट हमारे पास क्या होता है, या तो निकल होगा या प्लैटिनम या फिर आप पैलेडियम का भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे ये एल्कीन किस में चेंज हो जाता है, ये एल्केन में चेंज हो जाता है। एंड इट्स नॉट नेसेसरी कि सिर्फ और सिर्फ आप एल्कीन ही लो, इसके अलावा हम एल्काइन भी ले सकते हैं। यानी कि यहाँ पे हमको लेना क्या है, अनसैचुरेटेड कंपाउंड लेना है, ठीक है। तो दोनों ही क्या होते हैं, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स। तो अनसैचुरेटेड किस में चेंज हो जाते हैं, सैचुरेटेड में, क्योंकि हमें पता है एल्केन क्या होता है, सैचुरेटेड होता है। तो एक एग्जांपल देखते हैं हम, जैसे हमारे पास है सी टू एच फोर, तो अगर इसकी रिएक्शन हम हाइड्रोजन के साथ कराते हैं in the presence of any catalyst, कोई सा भी आप यहाँ पे कैटलिस्ट ले सकते हो, तो यहाँ पे सी टू एच सिक्स फॉर्म हो जाता है। और ये कैसे होता है इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जो हमारे पास सी टू एच फोर है वो कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन अगर हम हाइड्रोजन के साथ करा रहे हैं तो एच एच करके मैं इसको लिख सकती हूँ। दोनों की जैसे ही रिएक्शन होगी तो क्या होगा, ये वाला हाइड्रोजन इसके साथ आके अटैच हो जाएगा और दूसरा वाला जो हाइड्रोजन एटम है वो यहाँ आके अटैच हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही वो यहाँ अटैच होंगे, ये जो डबल बॉन्ड है ये टूट जाएगा। डबल बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे देखो एक और हाइड्रोजन आ गया और यहाँ पे भी एक और हाइड्रोजन आ गया। तो हमें पता है यहाँ पे अगर सिंगल बॉन्ड होता है तो सैचुरेटेड कंपाउंड होते हैं। तो ये हमारे पास क्या फॉर्म हो गया, एक एल्केन यहाँ पे फॉर्म हो गया, ठीक है। तो I think this is clear. Hydrogenation पूछ लिया जाए या एडिशन रिएक्शन पूछ ली जाए, हमको यही मेंशन करना है। फिर क्या है, what is its industrial application. तो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन भी हमने पढ़ा है। ये जो हमारे पास अनसैचुरेटेड वाले कंपाउंड्स हैं ये हमारे पास वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं, ठीक है। तो वेजिटेबल ऑयल्स के हाइड्रोजनेशन में हम इंडस्ट्री में इसका यूज करते हैं एनिमल फैट्स में इसको चेंज करने के लिए, ठीक है। तो ये आपके एनसीईआरटी में भी गिवन है और ये हमने यहाँ पे भी मेंशन कर दिया है। अगला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा सिंपल है, which of the following hydrocarbons undergo addition reaction. अभी मैंने आपको क्या बताया, एडिशन रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ उन कंपाउंड्स में होगी जो कि हमारे पास क्या है, अनसैचुरेटेड हैं। तो अनसैचुरेटेड वाले देखो कि कौन से हैं। सबसे पहले सी टू एच सिक्स, ये C N H two N plus two, यही तो आ रहा है ना इसका जनरल फॉर्मूला, क्योंकि टू का डबल फोर और फोर में आपने टू ऐड करा, तो ये तो मेरे पास क्या है, एल्केन है, तो विच मीन्स यहाँ पे हमें एडिशन रिएक्शन देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। C three H eight again तीन का डबल होता है छः, six plus two eight, which means ये भी क्या है, एल्केन है। सी थ्री एच सिक्स ये तो मुझे क्लियरली दिख रहा है क्या है, एल्कीन, क्योंकि एल्कीन का जनरल फॉर्मूला होता है सी एन एच टू एन, तो थ्री का डबल क्या होता है सिक्स, विच मीन्स ये तो डेफिनेटली एडिशन रिएक्शन दिखाएगा ही दिखाएगा। सी टू एच टू ये भी दिखाएगा क्योंकि ये क्या है, एक एल्काइन है। एल्काइन का होता है C N H two N minus two general formula, तो यहाँ पे टू का डबल होता है फोर, फोर माइनस टू हो गया टू, तो विच मीन्स ये हमारे पास एल्काइन है तो ये भी दिखाएगा। ये हमारे पास मिथेन है जो कि एल्केन होता है, तो ये हमें एडिशन रिएक्शन नहीं शो करेगा, तो दो ही शो करेंगे, एक है सी थ्री एच सिक्स और दूसरा क्या था हमारे पास सी टू एच टू, ठीक है। तो समझ में आ गया ना, बहुत ही सिंपल है। सब्सटीट्यूशन अगर पूछा जाता तो सब्सटीट्यूशन किसमें होता है, सिर्फ एल्केन्स में होता है, तो जो भी एल्केन्स थे फिर वो हमारा आंसर हो जाता, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, give a test that can be used to differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbons. वैसे तो ना बहुत सारे टेस्ट होते हैं, पर सारे टेस्ट हमारे सिलेबस में तो है नहीं, तो जो सिंपल सा है जो हमारे सिलेबस में भी है उसको हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, और वो होता है हमारे पास कंबशन वाला टेस्ट। अगर हम कंप्लीट कंबशन करेंगे दोनों का ही, ठीक है, सैचुरेटेड का भी करेंगे और अनसैचुरेटेड का भी करेंगे, तो जहां पे भी हमको एक क्लीन ब्लू फ्लेम देखने को मिलेगी तो वो हमारे पास क्या होगा, वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा। तो हमें पता चल जाएगा कि भैया अगर यहाँ पे हमको क्लीन ब्लू फ्लेम देखने को मिल रही है तो ये मेरे पास सैचुरेटेड है, ठीक है। अगर आपको येलो फ्लेम देखने को मिलेगी और इसके साथ ना काफी ज्यादा सूट डिपॉजिट भी होगा, विच मीन्स आप इसको सूटी येलो फ्लेम भी कह सकते हो। तो जो भी हमारे पास सूटी येलो फ्लेम देंगे कंपाउंड्स वो क्या होंगे, अनसैचुरेटेड होंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो ये हमारे पास टेस्ट से हम इजीली डिफरेंशिएट कर सकते हैं, डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला देखते हैं, explain the mechanism of the cleansing action of soaps. Cleansing action of soaps आपको एक्सप्लेन करना है, इतने बार हम डिस्कस कर चुके हैं, बहुत ही सिंपल है। जो क्लेंजिंग एक्शन होता है वो मिसेल फॉर्मेशन की वजह से होता है, ये हमको पता है, ठीक है। हमारे पास सोप क्या होता है, R C O O N A. तो जैसे इसको हम पानी में डालते हैं R C O O minus और एन ए प्लस में ये चेंज हो जाता है, ठीक है, डिसोशिएट हो जाता है। अब अगर हम R C O O minus की बात करें, ये आर जो हमारे पास क्या होती है, हाइड्रोकार्बन की चेन होती है। जैसे एग्जाम्पल लें तो C seventeen H thirty five C O O N A, ये वाला जो पार्ट है ये हमारे पास हाइड्रोकार्बन वाली चेन है, ठीक है। इसका नेम क्या है, इसका नेम होता है सोडियम स्टीयरेट, तो इसको भी मैं लिख देती हूँ, ये है सोडियम स्टीयरेट। और सोप का जहाँ पे भी एग्जाम्पल पूछा जाता है तो ये आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, ये होता है हाइड्रोफोबिक। फोबिया सुना है ना कि यार मुझे तो इस चीज़ का फोबिया है, यानी कि आप डरते हो उस चीज़ से। तो हाइड्रो, हाइड्रो यानी कि पानी, तो पानी का फोबिया यानी कि फियर ऑफ वाटर, तो ये पानी से डरता है, ठीक है। तो पानी से डरता है तो पानी से दूर ही रहेगा ऑब्वियसली। ये वाला जो पार्ट है सी ओ ओ माइनस वाला, ये मेरे पास क्या होता है, this is hydrophilic. Phil word जहां पे भी आता है ना उसका मतलब होता है लव, प्यार, ठीक है। तो ये पानी से क्या करता है, प्यार। तो आ, क्या लिखूं मैं इसको, वाटर लविंग, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं वाटर लविंग। तो ये है पानी से प्यार करने वाला। तो अब हम देखते हैं मिसल फॉर्मेशन कैसे होगा। देखो R C O O N A है, इसमें ये वाला पार्ट है जो कि पानी से दूर भागना चाहता है और ये पानी के नज़दीक जाना चाहता है। तो जैसे ही आपने सोप को डाल दिया, ठीक है, कपड़ों में, अब वहाँ पे पानी भी है और कपड़े भी हैं। कपड़ों में क्या होती है, डर्ट होती है जिसको हमें रिमूव करना होता है। तो यहाँ पे मान लो ये मेरे पास क्या है, this is the dirt, oil या फिर डर्ट, ये वो है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारे पास आर होता है ये टेल के फॉर्म में होता है और जो इसका हेड होता है वो क्या है, सी ओ ओ माइनस है, ठीक है। तो ये तो पानी से डरता है, बाहर क्या होगा, कपड़ों के बाहर पानी होगा, ठीक है, ये वाटर है। ये पानी से प्यार करता है तो ये तो बाहर पे ही होगा, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पे बना देती हूँ। अब क्या हुआ, ये पानी से डरता है तो पानी के टुवर्ड्स तो जाएगा नहीं, तो ये कहाँ चले जाएगा, ये उस डर्ट के पास चले जाएगा। तो इस तरीके से ये डर्ट के पास चला गया, ठीक है। तो ये मिसल फॉर्म कर देते हैं, ठीक है, ये इस तरीके से मिसल फॉर्म कर देते हैं अराउंड द डर्ट, और हेंस हमारा क्लेंजिंग एक्शन होता है। जो आर है हमारे पास हाइड्रोकार्बन चेन, वो इंटरैक्ट करती है डर्ट के साथ, और बाहर जो सी ओ ओ माइनस वाला पार्ट है वो इंटरैक्ट करता है वाटर के साथ। तो जैसे ही ये इंटरैक्ट इससे कर रहे हैं, और हमने क्या किया, जैसे घर में एग्जाम्पल लो, ठीक है, आपने कपड़े को नीचे डाल रखा है, फिर हम क्या करते हैं उसको ऊपर निकालते हैं, तो जो भी वो डर्ट है वो पानी में ही रह जाती है, पानी उसको अपने साथ खींच के ले जा लेता है, ठीक है। सेम गोज विद जब भी हम कपड़ों को ऐसे मारते हैं, बीट करते हैं, ब्रशेस का यूज करते हैं, तो डर्ट क्या हो रही है, वहां से रिमूव होती जा रही है। तो ये हमारे पास क्या है, पूरा ही क्लेंजिंग एक्शन। जो मिसेल फॉर्मेशन है वो आपको जरूर मेंशन करना है, अदरवाइज आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपको मेंशन करना है। यहाँ पे जो चीजें हमने डिस्कस करी हैं ये भी आपको मेंशन करनी है कौन सा हाइड्रोफोबिक पार्ट है, कौन सा हाइड्रोफिलिक पार्ट है और मिसल फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, ठीक है। तो I think this was the last question, इसके अलावा हमारे पास कोई क्वेश्चन नहीं है। तो जितने क्वेश्चंस हैं बहुत अच्छे तरीके से हमने डिस्कस कर लिए हैं। फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो फील फ्री कि आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करो और इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करो। So that is it for our today's video. I hope this video helped you. Do not forget to like, share and subscribe to this channel, and I will see you guys in the next video. Till then bye everyone, take care and all the very best.